अब चलते हैं students नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है interconversion of kinetic and potential energy. हम लोग देखेंगे कि काइनेटिक का पोटेंशियल के साथ क्या रिलेशन है, कैसे एक एनर्जी के अंदर जब लॉस आता है students तो दूसरी एनर्जी जो है गेन करती है। आइए इसको डिस्कस करते हैं। Interconversion of kinetic and potential energy को प्रूव करने के लिए हमारे पास एक केस गिवन है students, जिसमें एक मैस है बॉडी का एम की फॉर्म में, जो कि पहले रेस्ट पर है at a height H above the surface of the earth. वो एक हाइट के ऊपर पड़ा हुआ है। हाइट हमारे पास कितनी है students, एच। अब वहाँ पर उसकी पोजीशन की वजह से students जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो क्या है, एम जी एच, और काइनेटिक एनर्जी इस पॉइंट एच के ऊपर students होगी zero. We release the body as it falls. Body क्या करेगी, फॉल करना शुरू कर देगी। हम लोग अब इस बॉडी को पैचेस में डिवाइड करेंगे और यहाँ पर हम लोगों ने कैलकुलेट करना है एनर्जीज को। We can examine how kinetic energy and potential energy associated with it interchange, कैसे आपस में इंटरचेंज होंगी। सो students, इस बॉडी के जैसे ही फॉल करते हुए हम लोग ऑब्जर्व करेंगे तो वहाँ पर हम लोगों ने काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी को आपस में इंटरचेंज होते हुए देखना है। यहाँ पर क्या होगा students, सबसे पहले हम लोग कैलकुलेट करेंगे potential energy and kinetic energy at the position B. Position B कहाँ पर है, इस पॉइंट के ऊपर, when the body has fallen a distance x, और यहाँ तक फॉल करते हुए बॉडी को जो डिस्टेंस कवर करना पड़ा है students वो क्या है, एक्स। अब इस एक्स को हम लोग देखते हुए, डिस्टेंस एक्स को देखते हुए और बॉडी की पोजीशन को देखते हुए हम लोग पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी को सॉल्व करेंगे। अब हम लोग क्या करते हैं students, यहाँ पर सबसे पहले पोटेंशियल एनर्जी को देखते हैं which is equal to M G H minus X. ये पूरी हाइट है यहाँ से लेकर पॉइंट ए से लेकर पॉइंट सी तक, ये तमाम हाइट एच है हमारे पास। इसमें से हम लोग सिर्फ आधे हिस्से की बात करेंगे जो कितना है हमारे पास एक्स। तो अगर हाइट एच में से हम लोग एक्स को माइनस कर दें तो हमारे पास जितना डिस्टेंस बचेगा students वो हमारे पास टोटल हाइट है for potential energy of this patch from the distance of A to B. क्या होगा students, काइनेटिक एनर्जी जो है हमारे पास वो है minus half M V B का स्क्वायर। हमारे पास यहाँ पर जो कंपोनेंट लिए जा रहा है students वो बी है, तो हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी है उस हिसाब से वो क्या होगी, minus half M V B का square. So velocity V B at B can be calculated from the relation V S square minus V S square plus two G S. ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ मोशन ही है, कौन सी, two A S is equal to V S square minus V I का स्क्वायर। इसको हम लोगों ने अरेंज करके लिखा हुआ है और फाइनल velocity को हम लोगों ने लेफ्ट हैंड साइड पर कैलकुलेट करने के लिए निकाला है। अब क्या होगा students, इस इक्वेशन के, इस रिलेशन के मुताबिक वी एफ जो है हमारे पास किसके इक्वल है, वी बी के, वी आई किसके इक्वल है, जीरो के, और एस किसके इक्वल है, एक्स के। सो, हमारी जो इक्वेशन बनेगी students वो क्या होगी, वी एफ की जगह V B square is equal to zero plus two G X which is equal to two G X. तो ये हमारे पास velocity जो है students उसका कंपोनेंट, उसकी वैल्यू हमारे पास किसके इक्वल आ रही है, टू जी एक्स के, इस पैच के ऊपर, इस पॉइंट बी के ऊपर।
फर्दर अगर काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं स्टूडेंट्स, तो काइनेटिक एनर्जी किस फॉर्म में होगी, minus half M V B square की जगह हम लोगों ने पुट कर देना, जो हम लोगों ने वैल्यू निकाली थी टू जी एक्स, उसको यहाँ पर पुट करेंगे तो हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी है स्टूडेंट्स वो किसके इक्वल आ रही है, एम जी एक्स के। फर्दर बात करते हैं तो टोटल काइनेटिक एनर्जी या पोटेंशियल एनर्जी किस पॉइंट के ऊपर, बी पॉइंट के ऊपर, वो हमारे पास किस फॉर्म में आ रही है students, M G H minus X, ये हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी प्लस ये काइनेटिक एनर्जी है एम जी एक्स, ये किसके इक्वल होगी, एम जी एच के। अब स्टूडेंट्स इस कंडीशन को देखते हुए हमें नज़र आ रहा है कि जो हाइट है स्टूडेंट्स, अगर बॉडी अर्थ से हाइट पर हो तो वहाँ पर जो हमारे पास एनर्जी होगी वो हमेशा पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में होगी। फर्दर बात करते हैं स्टूडेंट्स तो क्या हम लोग देखेंगे कि पोजीशन सी के ऊपर, पॉइंट सी जो लास्ट पोजीशन है students, just before the body strikes, उससे पहले हमारे पास जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो ज़ीरो होगी। बिल्कुल ग्राउंड के करीब अगर हमारे पास बॉडी गिरती हुई आ रही है स्टूडेंट्स, तो वो अगर ग्राउंड के करीब हो तो वहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, ज़ीरो, और वहाँ पर kinetic energy according to the component C क्या होगी, माइनस हाफ एम वी सी का square, where V C can be found out by following expression. इसको कैसे फाउंड करते हैं, V C square is equal to V I square plus two G H, ये हमारे पास वही इक्वेशन ऑफ मोशन है, बस यहाँ पर हमारे पास फाइनल velocity की जगह जो कंपोनेंट यूज़ किया जा रहा है स्टूडेंट्स उसको हम लोग यूज़ कर रहे हैं वी सी का square which is equal to V I square initial velocity है plus two G H, G हमारे पास ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है और एच हमारे पास हाइट है। सो क्या करेंगे स्टूडेंट्स हम लोग इसको सॉल्व करने के बाद इनिशियल velocity जो कि हमारे पास जीरो है, सो हमारे पास वी सी का स्क्वायर जो है स्टूडेंट्स वो किसके इक्वल आ रहा है, टू जी एच के। सो फर्दर अगर हम लोग काइनेटिक एनर्जी की बात करते हैं, वी सी स्क्वायर हमारे पास वैल्यू आ चुकी है, so kinetic energy equal to minus half M V C का square which is equal to half M cross two G H. हम लोगों ने यहाँ पर वी सी की जगह क्या पुट कर ली है, टू जी एच। सो हमारे पास जो टोटल हमारे पास एनर्जी बनती है काइनेटिक के फॉर्म में यहाँ पर वो क्या है students, M G H. Thus as point C, जैसा कि हम लोग पॉइंट सी की बात करें, काइनेटिक एनर्जी जो है स्टूडेंट्स वो इक्वल होगी original value of the potential energy, यानी कि हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर बॉडी अर्थ से थोड़ा भी हाइट पर है स्टूडेंट्स तो काइनेटिक एनर्जी की जो टोटल वैल्यू है वो किस में कन्वर्ट होती नजर आ रही है, पोटेंशियल एनर्जी में। एक्चुअली जब हमारे पास बॉडी गिरती है स्टूडेंट्स डाउनवर्ड की डायरेक्शन में तो उसकी velocity क्या करती है, इंक्रीज कर जाती है। फॉर एग्जांपल कि जो बॉडी है स्टूडेंट्स वो एक्सेलरेट हो रही है, मूव कर रही है किसी velocity के साथ, कहाँ पर, under the action of gravity, यानी कि अर्थ की तरफ वो गिर रही है। तो जो इंक्रीज इन velocity होगा स्टूडेंट्स वो किस नतीजे पर पहुंचेगा कि उसकी वजह से जो इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी है स्टूडेंट्स वो इंक्रीज होता, वो बढ़ता हुआ हमें नजर आएगा, यानी कि जो काइनेटिक एनर्जी है उस velocity की वजह से उसमें इंक्रीमेंट होता नजर आएगा।
On the other hand as the body falls, जैसे ही बॉडी फॉल करती है, गिरती है स्टूडेंट्स, उसकी हाइट भी डिक्रीज होती है और इसकी वजह से जो पोटेंशियल एनर्जी है स्टूडेंट्स वो भी डिक्रीज होती है। सो स्टूडेंट्स हम लोग देखते हैं कि जो लॉस इन पोटेंशियल एनर्जी है वो किसको रिजल्ट करता है, गेन इन काइनेटिक एनर्जी को। अगर हमारे पास गेन इन काइनेटिक एनर्जी या लॉस इन काइनेटिक एनर्जी होता है स्टूडेंट्स, तो वहाँ पर हमें क्या मिलती है, पोटेंशियल एनर्जी के अंदर गेन होता नजर आता है। फर्दर चलते हैं आगे इसी केस को डिस्कस करते हुए, जहाँ पर हम लोग देख रहे हैं स्टूडेंट्स कि काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी आपस में इंटरचेंज हो रहे हैं। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड पर क्या है, loss in potential energy is equal to gain in kinetic energy. So loss in potential energy के लिए हम लोग रिलेशन लिख रहे हैं students, M G H one minus H two. यहाँ पर हमारे पास जब बॉडी ए पॉइंट से बी पॉइंट तक आई थी स्टूडेंट्स, तो यहाँ की हाइट उसकी अलहदा है और इसकी जो टोटल हाइट है वो अलहदा। तो दोनों हाइट्स के अकॉर्डिंगली हम लोग पोटेंशियल एनर्जी चूँकि रिलेट करती है हाइट के साथ, तो हम लोगों ने यहाँ पर दोनों हाइट्स को कंसीडर करना है, which is equal to minus M bracket के अंदर है वी टू का स्क्वायर माइनस वी वन का स्क्वायर। ये हमारे पास फाइनल और इनिशियल वेलोसिटीज है जिनको हम लोगों ने नाम दिया है वी वन और वी टू का। फर्दर चलते हैं, यहाँ पर वी वन वी टू वेलोसिटीज हैं, एच वन एच टू हमारे पास हाइट्स हैं, और इसके रिजल्ट में हमारे पास ये तभी ट्रू हो सकता है स्टूडेंट्स कि अगर हम लोग यहाँ पर फ्रिक्शन को कंसीडर नहीं करते। अब बात करेंगे फ्रिक्शन की। अगर हम लोग फ्रिक्शन को भी बीच में कंसीडर करते हैं, क्योंकि वो भी एक फोर्स है, तो अगर हम लोग उसको इग्नोर करते हैं तो हमारे पास जो टोटल पोटेंशियल एनर्जी है वो कन्वर्ट हो जाती है टोटल काइनेटिक एनर्जी में, या फिर टोटल काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट हो जाती है टोटल पोटेंशियल एनर्जी में, अगर हमारे पास फ्रिक्शन को इग्नोर कर दिया जाए। लेकिन अगर हम लोग फ्रिक्शन फोर्स को एज्यूम करते हैं स्टूडेंट्स, तो क्या होगा, अगर हमारे पास बॉडी गिर रही है डाउनवर्ड डायरेक्शन में और वहाँ पर हम लोग फ्रिक्शन फोर्स को भी ऑब्जर्व करते हैं, तो कुछ पोटेंशियल एनर्जी जो है स्टूडेंट्स वो यूज़ हो जाएगी during work against friction equal to F H. यहाँ पर बॉडी जो है वो पोटेंशियल एनर्जी जो है स्टूडेंट्स वो कन्वर्ट हो रही है क्या करने में, वर्क डन करने में, किसके अगेंस्ट, फ्रिक्शन के against. The remaining potential energy जो रहेगी हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी वो क्या होगी, M G H minus F H. यहाँ पर हमारे पास फ्रिक्शनल फोर्स भी जो है वो पोटेंशियल एनर्जी के केस में ऐड हो जाएगी। So it is converted into kinetic energy. कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड पर हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी है, potential energy with the influence of friction which is equal to half M V square क्या है, kinetic energy. So M G H हमारे पास ऐसे ही रहेगा, राइट हैंड साइड पर हम लोग फ्रिक्शन फोर्स यानी कि एफ एच को ले जाएंगे। सो, क्या होगा हमारे पास, loss in potential energy will be then equal to gain in kinetic energy plus work done against the friction. So students यही है हमारे पास interconversion of kinetic into potential energy के लॉस अगर हमारे पास हो पोटेंशियल एनर्जी के अंदर तो हमारे पास क्या गेन होगा स्टूडेंट्स, काइनेटिक एनर्जी और उसके साथ फ्रिक्शन फोर्स भी ऐड होगी। क्यों? क्योंकि ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है during the work done. Thank you.